जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है चेतन और मैं स्वागत करता हूं आपका हमारे CG Resettlement चैनल पर। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Non Pensioner Ex-Servicemen को मिलने वाली आर्थिक सहायता स्कीम के बारे में। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे एक गुजारिश है दोस्तों कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और साइड में दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि Exservicemen से जुड़ी ऐसी ही नई वीडियोस सबसे पहले आपको मिलती रहे। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि आर्म फोर्सेस से एक सैनिक को बिना पेंशन के सर्विस से डिसमिस कर दिया जाता है या वो खुद 15 साल की सर्विस खत्म होने से पहले ही डिस्चार्ज ले लेता है। दोस्तों, 60-65 साल की उम्र तक पूर्व सैनिक कोई नौकरी या कोई काम करके अपने घर को चलाता है और जैसे ही इनकी उम्र 60-65 साल हो जाती है तो इस उम्र में काम करना मुश्किल हो जाता है। ऐसे में ना ही इन्हें कोई नौकरी देता है और बढ़ती उम्र के साथ हेल्थ की प्रॉब्लम भी शुरू हो जाती है। इस समय इनके लिए अपनी सेहत पे ध्यान देते हुए घर को चलाना बहुत मुश्किल हो जाता है। दोस्तों, साल 1981 में जिन Non Pensioner पूर्व सैनिक या किसी विधवा की उम्र पैंसठ साल हो गई हो, उनके लिए दो साल के लिए सौ रुपीज़ की मंथली आर्थिक मदद शुरू हुई थी। 2007 में इसको बढ़ाकर साल के लिए पाँच सौ रुपये प्रति महीना कर दिया गया था। और अगर पूर्व सैनिक की उम्र 70 साल हो जाए तो तीस हज़ार रुपये की लमसम मदद भी मिलती थी। और दोस्तों, अक्टूबर 2012 से इस स्कीम को और भी आसान कर दिया गया और इस मंथली ग्रांट को बढ़ाकर हज़ार रुपये लाइफ टाइम भर के लिए कर दिया गया। दोस्तों, आप जानते हैं कि इस स्कीम का उद्देश्य क्या है? तो इस स्कीम का उद्देश्य हवालदार बराबर के रैंक के पूर्व सैनिक या विधवा को आर्थिक सहायता प्रदान करना है। इसके लिए पात्रता की शर्तें कुछ इस तरह से है। जो इस स्कीम के लिए आवेदन करेंगे वो Non Pensioner Ex-Servicemen या विधवा होना चाहिए। आवेदन की रैंक हवालदार बराबर की होनी चाहिए। अगर पूर्व सैनिक इस ग्रांट का लाभ उठा रहा हो और उसकी मौत हो जाती है तो ये ग्रांट उसकी वाइफ को मिलना शुरू हो जाएगी, चाहे उसकी उम्र कितनी भी क्यों ना हो। अब देखते हैं दोस्तों कि उसके लिए ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लगते हैं। इन डॉक्यूमेंट्स को केंद्रीय सैनिक बोर्ड की वेबसाइट पर आपको अपलोड करना होता है। दोस्तों, इसमें डिस्चार्ज बुक के सभी पेज की कॉपी लगती है और सभी पेज नंबर वाइज होने चाहिए। सभी पेज अच्छे से दिखने चाहिए। अगर किसी भी पेज में कोई भी कटिंग या ओवर राइटिंग है तो उस पेज पर जिला सैनिक वेलफेयर ऑफिसर का साइन या स्टैंप होना चाहिए। अगर डिस्चार्ज बुक में जन्म तिथि नहीं लिखी है तो आयु प्रमाण पत्र भी लगता है। जिला सैनिक बोर्ड द्वारा जारी किया गया आइडेंटिटी कार्ड, बैंक पासबुक के पहले पेज की कॉपी, इसमें आपके बैंक अकाउंट की सारी जानकारी हो, जैसे कि आपका अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड वगैरह। अगर बैंक पासबुक में ये सारी जानकारी नहीं दी गई हो तो एक कैंसल चेक लगता है जिसमें सारी जानकारी दी हो। साथ ही दोस्तों, आवेदक की तरफ से एक प्रमाण पत्र लगता है जो ये प्रमाणित करे कि उसकी कोई इनकम नहीं है।
एप्लीकेशन को जिला सैनिक वेलफेयर ऑफिसर द्वारा रिकमेंड किया जाता है और एक प्रमाण पत्र देना होता है जो ये प्रमाणित करे कि आवेदक द्वारा दी गई सभी जानकारी और डॉक्यूमेंट सही है। अब दोस्तों बात की ग्रांट के लिए देखिए तो आवेदक को केंद्रीय सैनिक बोर्ड की साइट पर लॉगिन करना होगा और जिला सैनिक वेलफेयर ऑफिसर द्वारा काउंटर साइन किया हुआ जीवन प्रमाण पत्र अपलोड करना होता है। ये प्रमाण पत्र 1 दिसंबर से लेके 31 मार्च तक जमा करना होता है। आर्थिक सहायता को ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता। अगर किसी कारण पूर्व सैनिक की मौत हो जाती है तो उसकी पत्नी को फिर से नए आवेदन करने की ज़रूरत नहीं होती। उनको सिर्फ अपने पति के केएसबी अकाउंट में कुछ जानकारी अपडेट करनी पड़ती है। जैसे आप कौन है वाले कॉलम में विधवा भरना पड़ता है और प्रोफाइल पेज में पति के देहांत की तारीख एंटर करनी पड़ती है। इसमें दोस्तों विधवा की एज पैंसठ साल होना अनिवार्य नहीं है। उसकी एज अगर पचास साल भी है तो उसको आर्थिक सहायता मिलेगी। विधवा को बाद की ग्रांट के लिए केंद्रीय सैनिक बोर्ड की साइट पर लॉगिन करना होगा और उसके बाद जिला सैनिक वेलफेयर ऑफिसर द्वारा काउंटर साइन किया हुआ जीवन प्रमाण पत्र अपलोड करना होता है। प्रमाण पत्र 1 दिसंबर से लेके 31 मार्च तक जमा करवाना होता है। तो दोस्तों ये थी जानकारी Non Pensioners Ex-Servicemen को मिलने वाली आर्थिक सहायता स्कीम के बारे में। दोस्तों अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए और अगर आप Exserviceman हैं तो हमारा एंड्रॉयड ऐप भी ज़रूर डाउनलोड करें जिसका नाम है CG Resettlement। ये ऐप सिर्फ Exservicemen भाइयों के लिए ही बना है। इस ऐप में आपको Exservicemen से रिलेटेड जॉब और न्यूज़ की अपडेट्स रेगुलर बेसिस पे मिलती रहती है। तो गूगल प्ले स्टोर से या नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड करें CG Resettlement app। साथ ही दोस्तों वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।